हेलो एवरीवन, अभी मैं आपको EDU TERIA current affair 2022 की नई वाली आई हुई है, इसमें जो पीछे 1000 क्वेश्चंस जो दिए हुए हैं इसके मैं प्रैक्टिस सेट 7 अभी आपके साथ डिस्कशन करूंगा। और अभी अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और रिमेनिंग वीडियो जो है इसके प्रैक्टिस सेट 1 से लेकर 20 तक के वो वो भी मैंने अपलोड किया हुआ है, वो भी आप जाकर देख लीजिए। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं प्रैक्टिस सेट 7 का क्वेश्चन नंबर 1। इसके अंदर है पहला क्वेश्चन है ये फ्री स्मार्टफोन योजना। ये फ्री स्मार्टफोन योजना जो है ये किस राज्य सरकार ने शुरुआत किया है, किस राज्य सरकार के द्वारा शुरुआत किया गया है? तो मध्य उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के द्वारा फ्री स्मार्ट योजना जो है ये शुरुआत किया गया है। नेक्स्ट है चौथा, फोर्थ जो है स्वस्थ सूचकांक, ये ज, ज, चौथा जो है राज्य स्वस्थ सूचकांक जो है इसके संबंध में आ, कुछ तथ्य दिए गए हैं। आइए देखते हैं कि कौन सा तथ्य जो है वो सही है। पहला है ये नीति आयोग के द्वारा जारी किया जाता है, ये बिल्कुल सही है। बड़े राज्य की बात कर रहा है तो बड़े राज्य में केरल को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, ये भी बिल्कुल सही है। और बड़े राज्यों में ही बिहार जो है इसको नीचे से दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इसके जो उपयुक्त सभी इसके आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है साइके मिशन। साइके मिशन जो है ये नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है, साइके मिशन लॉन्च किया गया है साइके मिशन। और साइके मिशन के बारे में समझते हैं, ये क्षुद्र ग्रह साइका जो है साइके, इसके अध्ययन हेतु साइके मिशन को नासा के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22, इसका जो खिताब है ये कौन जीता है? तो ये हिमाचल प्रदेश जीते हैं विजय हजारे ट्रॉफी 2021-22 का। नेक्स्ट है संकल्प स्मारक। संकल्प स्मारक जो है ये इसका उद्घाटन किया गया है, तो पूछ रहा है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में इसका उद्घाटन किया गया है संकल्प स्मारक, तो ये अंडमान निकोबार में संकल्प स्मारक का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट है दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन का निर्माण किया गया है, तो ये किस देश के द्वारा किया गया है? तो ये जापान के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 के संबंध में कुछ तथ्य दिए गए हैं, आइए देखते हैं कि कौन सा तथ्य इनमें सही है। तो पहला है मेघा मजूमदार के बारे में कहा गया है कि इनकी एक पुस्तक है ये बर्निंग, ये बर्निंग जो है ये मेघा मजूमदार की पुस्तक है और इनके लिए इनको साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2021 का खिताब दिया गया है, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा है अंग्रेजी भाषा, नमिता गोखले जो है, नमिता गोखले, इनको अंग्रेजी भाषा के लिए इनकी एक उपन्यास है अंग्रेजी भाषा का थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए अंग्रेजी भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है, ये भी बिल्कुल सही है। और हिंदी भाषा के लिए दया प्रकाश सिन्हा को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है, तो ये भी बिल्कुल सही है। और दया प्रकाश सिन्हा जी का एक नाटक है सम्राट अशोक, सम्राट अशोक के लिए उनको हिंदी भाषा में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है, तो उपयुक्त सभी ये सही है। नेक्स्ट है देखिए बिहार सरकार जो है, बिहार सरकार बाल विवाह बाल विवाह और दहेज प्रथा को समाप्त करने के उद्देश्य से एक योजना, एक अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान का नाम क्या है? तो समाज सुधार अभियान है ये ये बिहार सरकार का है समाज सुधार अभियान। नेक्स्ट है सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप 2021, सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप 2021, इसके संबंध में कुछ तथ्य दिए गए हैं और कह रहा है कि इसमें कौन सा सही है। तो आइए देखते हैं। इसकी जो आयोजन हुआ था सैफ अंडर 19 महिला चैंपियनशिप का, ये ढाका में हुआ था और इसका जो विजेता है ये बांग्लादेश जीता था इसको भारत को हराकर। तो ये तीनों सही हैं, तो उपयुक्त डी इसके सही हो जाएंगे। नेक्स्ट है हमारे गृह मंत्री हैं अमित शाह जी। अमित शाह जी जो हैं ये हमारे गृह मंत्री हैं और इन्होंने जो है भारत दर्शन पार्क का उद्घाटन किया है। भारत दर्शन पार्क का इन्होंने उद्घाटन किया है। तो ये कहाँ पे इन्होंने उद्घाटन किया है? तो नई दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट है एक हमारी हमारे गेंदबाज हैं, भारत के जो एक गेंदबाज हैं, इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में सबसे कम गेंद पर 200 विकेट लेने का रिकॉर्ड बनाया है, तो ये है मोहम्मद शमी। नेक्स्ट है A S I G M A की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये मैसेजिंग ऐप है A S I G M A, और इसको जो लॉन्च किया है ये भारतीय सेना के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट है आ, ये कुछ नियुक्तियां दी गई हैं और इनको हम लोग सुमेलित करना है। देखते हैं कि ये एक सुमेलित है या नहीं, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम अनुपम रे की बात करते हैं। तो अनुपम रे जो है निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में भारत के अस्थायी प्रतिनिधि हैं, तो ये बिल्कुल सही है। और जगदीश कुमार जी जो हैं ये यूजीसी के अध्यक्ष हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। संजय कुमार सिंह जो है इस्पात मंत्रालय के सचिव बने हैं, तो ये बिल्कुल सही है। तो उपयुक्त डी इसके सभी आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट है।
रेड इंक का, देखिए red ink journalist of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वर्ष 2020 के लिए। वर्ष 2020 के लिए red ink journalist of the year पुरस्कार से नवाजा गया है। किनको? तो दानिश सिद्दीकी जी को नवाजा गया है और इनका देहांत हो गया है, मरणोपरांत इनको दिया गया है। नेक्स्ट है सुशासन सूचकांक 2021। इस पीडीएफ पे थोड़ा सा धुंधलापन आ गया हुआ है, तो एक बार थोड़ा सा आप अपने किताब से भी देख सकते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। सुशासन सूचकांक 2021, इसके अंदर बड़े राज्यों में जो प्रथम स्थान है ये है गुजरात। नेक्स्ट है एक पुस्तक है, पुस्तक का नाम है the Modi gambit decoding Modi 2.0। इस जो इसके राइटर हैं ये संजू वर्मा जी हैं। और नेक्स्ट है नदी उत्सव। नदी उत्सव जो है ये नदी उत्सव नदियों को सम्मानित करने के लिए आयोजन किया गया है, तो ये गुजरात सरकार के द्वारा आयोजन किया गया है। नेक्स्ट है वैश्विक पर्यावरण और जलवायु कार्रवाई नागरिक अवार्ड। कह रहा है कि किस भारतीय उद्योगपति को वैश्विक पर्यावरण, वैश्विक पर्यावरण और जलवायु नागरिक अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो ये बिरल देसाई जी को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है new development bank, new development bank के सदस्य के रूप में शामिल हुआ है, तो ये कौन शामिल हुआ है? तो ये मिस्र शामिल हुआ है। नेक्स्ट है पेटा इंडिया का, आ, पेटा इंडिया द्वारा जो है बॉलीवुड अभिनेत्री को वर्ष 2021 का पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया गया है, तो ये है आलिया भट्ट। नेक्स्ट है आ, स्वास्थ्य मंत्रालय जो है हमारा, ये कोविड नाइन्टीन के आ, नए टीकों को, नए टीकों को, कोविड नाइन्टीन का जो नया टीका है इनको आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। तो ये कौन-कौन सा है? तो ये कार्बीवैक्स है और कोवोवैक्स है। ये दोनों टीके को, दोनों टीके को आ, हमारे जो स्वास्थ्य मंत्रालय है आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी दी है। तो इसके आंसर हो जाएंगे ए और डी दोनों। भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 की बात हम लोग करते हैं तो कुल वनावरण आ, कितना है? तो 713 789 वर्ग किलोमीटर है, तो इसके आंसर हो जाएंगे डी। नेक्स्ट है हरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो हरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स के अंदर भारत को तृतीय स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है ये जेम्स वेब जो है, जेम्स वेब है, एक टेलीस्कोप है नासा का, नासा का टेलीस्कोप है जेम्स वेब। और आइए अब क्वेश्चन को समझते हैं। ये दुनिया का सबसे शक्तिशाली जेम्स वेब टेलीस्कोप है, अंतरिक्ष टेलीस्कोप है नासा का, और इसको नासा ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट है, देखिए ये कुछ योजना है जो प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन और शिलान्यास किया गया है। इस टोटल योजना में ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हुआ है और ये हिमाचल प्रदेश की टोटल योजना है। तो ये जल विद्युत परियोजना है। तो आइए देखते हैं, ये रेणुका जी बांध परियोजना ये हिमाचल प्रदेश में है, ये बिल्कुल सही है। और ये जो है ये किस नदी पे है, तो ये गिरी नदी पे है, गिरी नदी है, गिरी नदी पे, गिरी नदी पे है। और ये जो है यमुना का सहायक नदी है, यमुना का सहायक नदी है, सहायक नदी है यमुना का गिरी नदी। और इसके ऊपर रेणुका जी बांध परियोजना का निर्माण किया जा रहा है। लुहरी स्टेज वन हाइड्रो परियोजना की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये जो है सतलज नदी पे इसका बनाया जा रहा है। किस नदी पे? सतलज नदी पे, सतलज नदी पे इसका निर्माण किया जा रहा है लुहरी। ये सारे हिमाचल प्रदेश के अंदर है, Luhri stage one hydro power project. Next है सावरा कुडू जल विद्युत परियोजना जो है ये पब्बर नदी पे बनाया जा रहा है, पब्बर नदी पे बनाया जा रहा है। तो ये इसके आंसर सभी हो जाएंगे और आप इन सब कुछ चीज़ को भी, ये रिमेनिंग फैक्ट्स को भी आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है PM Gati Shakti cargo terminal, PM Gati Shakti cargo terminal तैयार किए जाएंगे। तो पूछ रहा है कि तीन वर्ष के दौरान मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक सुविधाओं के लिए कितने पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल तैयार किए जाएंगे, तो हंड्रेड। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है कौशल रोजगार निगम पोर्टल, ये लॉन्च किया गया है। कौशल रोजगार निगम पोर्टल को लॉन्च किया गया है। किसके लिए लॉन्च किया गया है? तो जनता की शिकायतों को हल करने के लिए, जनता की शिकायतों को हल करने के लिए कौशल रोजगार निगम पोर्टल को लॉन्च किया गया है। किसके द्वारा? तो हरियाणा के सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है under nineteen Asia cup, under nineteen Asia cup का खिताब जो है ये किसने जीता है? तो ये भारत ने जीता है। नेक्स्ट है रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो विनय कुमार त्रिपाठी जी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है महारानी एलिजाबेथ के नाम पर एक जो देश है वो अपने द्वीप का नाम बदलने की घोषणा किया है, ये देश है ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है, दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन का उद्घाटन किया गया है, ये कहाँ किया गया है? तो ये चीन के अंदर किया गया है। नेक्स्ट है, तीन ट्रिलियन बाजार मूल्य तक पहुंचने वाली विश्व की पहली कंपनी बनी है, तो ये बनी है एप्पल। नेक्स्ट है, अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन, इसकी अध्यक्षता जो है ये किस देश के द्वारा की जाएगी वर्ष 2022 में? तो ये जर्मनी के द्वारा की जाएगी। नेक्स्ट है, ओएनजीसी की पहली महिला सीएमडी बनी है, चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर होता है सीएमडी का फुल फॉर्म। तो ओएनजीसी की जो पहली महिला सीएमडी बनी है ये अलका मित्तल बनी है और ये क्वेश्चन जो है एग्जाम्स में आ चुका है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। देखिए, आर्थिक सर्वेक्षण हमारा 2021-22 जारी किया गया, इसके अंदर ये बताया गया कि एफडीआई के अंतर्गत, एफडीआई इक्विटी के अंतर्गत जो है भारत में सबसे ज़्यादा निवेश अगर हुआ है तो वो सिंगापुर के तहत हुआ है। मतलब सिंगापुर जो है भारत में सबसे ज़्यादा निवेश किया है एफडीआई में। नेक्स्ट है, ये कोविड नाइन्टीन का एक वेरिएंट है, इसका नाम है B dot one dot six four zero dot two और इसको हम लोग आई एच यू के भी नाम से जानते हैं। तो ये किस देश का है? तो ये फ्रांस। नेक्स्ट है, आ, एक अदालत है हमारे देश की जो पहली पेपरलेस अदालत बन गई है, तो ये अदालत है केरल हाई कोर्ट। नेक्स्ट है, एलपीजी युक्त धुआं मुक्त राज्य बना है, ये हिमाचल प्रदेश बना है। नेक्स्ट है सिंधु ताई सपकला, ये सिंधु ताई सपकला जो है इनका निधन हो गया है और इन्हें 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, तो ये हैं समाज सेवी थी। नेक्स्ट है चौबीसवें राष्ट्रीय सम्मेलन, देखिए ई प्रशासन पर चौबीसवां राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन हुआ था, तो ये कहाँ हुआ है? तो चौबीसवें राष्ट्रीय सम्मेलन का जो आयोजन हुआ था ये हैदराबाद के अंदर हुआ था ई प्रशासन के ऊपर। नेक्स्ट है पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022, पच्चीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का जो आयोजन हुआ था ये पुडुचेरी में हुआ था। नेक्स्ट है शिक्षक विश्वविद्यालय, शिक्षक विश्वविद्यालय स्थापित करने के लिए एक विधेयक पारित किया है, कहाँ की विधानसभा? तो ये है दिल्ली की विधानसभा। नेक्स्ट है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये एग्जाम्स में आ चुके हैं, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। सुरक्षा परिषद की आतंकवाद निरोधी समिति का जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं ये टी एस मूर्ति जी को नियुक्त किया गया है। एक बार और देख लीजिए, वर्ष 2022 के लिए सुरक्षा परिषद आतंकवाद निरोधी समिति का जो अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं ये टी एस त्रिमूर्ति जी को नियुक्त किया गया है।
मिंदम मंजपई ये योजना है, मिंदम मंजपई योजना है, ये तमिलनाडु सरकार का है मिंदम मंजपई योजना। तो ये मिंदम मंजपई योजना की शुरुआत की है तमिलनाडु सरकार। आइए देखते हैं क्यों शुरुआत किया है। तो कपड़े के थैले के उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए, कपड़े के थैले के उपयोग को प्रोत्साहित करने के लिए मिंदम मंजपई योजना की शुरुआत किया है तमिलनाडु की सरकार ने। नेक्स्ट है आपदा प्रबंधन पर, आपदा प्रबंधन पर सहयोग के लिए भारत जो है तुर्कमेनिस्तान के साथ समझौता किया है। देखिए आपदा प्रबंधन पर, आपदा प्रबंधन पर सहयोग के लिए भारत जो है तुर्कमेनिस्तान के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट है रॉक संग्रहालय। देखिए ओपन रॉक संग्रहालय की हम लोग बात करते हैं। ओपन रॉक संग्रहालय ये भारत का पहला ओपन रॉक संग्रहालय है और इसका उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो हैदराबाद के अंदर किया गया है। नेक्स्ट है हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान जी हमारे शिक्षा मंत्री हैं और इन्होंने जो है सौ दिवसीय, सौ दिवसीय पठन अभियान का शुभारंभ किया है। कब? 1 जनवरी 2022 से। तो ये डेट भी आप याद कर लीजिएगा कि हमारे जो शिक्षा मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान जी, इन्होंने 1 जनवरी 2022 से 100 दिवसीय पठन अभियान का शुभारंभ किया। तो ये है सब पढ़े, सब पढ़े। नेक्स्ट है ये भारतीय महिला क्रिकेट खिलाड़ी हैं, इनको वर्ष 2021 की सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर के रूप में नामित किया गया है। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है स्मृति मंधाना। नेक्स्ट है मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय। देखिए ये हमारे मोदी जी के द्वारा इसका आधारशिला रखा गया है। मेजर ध्यानचंद खेल विश्वविद्यालय ये उत्तर प्रदेश के मेरठ में रखा गया है। मेजर ध्यानचंद जी मेरठ के ही थे। नेक्स्ट है दक्षिणी ध्रुव पर, दक्षिणी ध्रुव पर अकेले पहुंचने वाली, अकेले पहुंचने वाली पहली अश्वेत महिला कौन बनी है? तो ये प्रीत चंडी बनी है। दोस्तों इसी के साथ प्रैक्टिस सेट सेवन समाप्त होता है। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो भी रिमेनिंग वीडियो है इस सेट का आप उसे भी जाकर देखिए। Thank you for watching.